सोनिया जी क्या राहूल की ताली में ताल तालती रहोगी अरे हम भी तो चाबल लिए बैटे हैं हमारे भी ताली में ताल डालो लाकर बहुत तेज भूग लगी है आज स्कूल में ताल चाबल बने है जिसको देखकर भूग और जाता बढ़ गई ऐसा लग रहा है कितनी जल्दी दाल और चाबल खाने के लिए मिले सोनिया जी जल्द से जल्द ठाली में दाल दे दो बोधी जी तुम भी बिल्कुल आपत मचाये रहते हो अरे स्कूल में आज खाना देर से बना है तो सब को देर से ही खाना मिलना है ममी जी दोरी सी दाल और डाल दो धाली में और डालो दाल बहुत अच्ची है आज की बने वी ऐसा लग रहा है आज मैं बहुत खाना खाऊंगा मेरे बेटे पहले ये जो थाली में चाबल और डाले ये तो खाले जब ये डाल चाबल तु खालेगा फिर तुझे मैं और दे दूंगी नहीं तो तु जादा ले लेगा फिर खाने ही पाएगा छोड़ देगा डाल चाबल थाली में अरे अगलेस आज तुम इस्कूल में बड़ा देर से आए और खड़े कैसे पड़े हो बैटो थाले लाओ अपनी तुम्हें पहले चाबल परोज दू उसके बाद डाल दे दू लेकिन ये बताओ तुम इतनी देर से स्कूल के वह आए हो क्या बताओ जोलिया जी गर से सैकल से निकलाता रास्ते में सैकल पंचर हो गई जिसकी बज़े से मुझे यहां इस्कूल में आते आते बहुत बत्त हो गया अगलेज तुम्हारी यही दिक्कत रहती है हमेज़ा तुम्हारी साइकल पंचर होती रहती है रास्ते में साइकल बदल क्यों नहीं लेती हो दूसरी साइकल ले लो ओदीजी दूसरी साइकल खरीदने के लिए पैसे लगेंगे पैसे कौन देगा आप दोगे पैसे तेज भूग लगी ये आज सैकल को चलाते चलाते भूग जादा लगने लगी अखलेस एक बात बताओ जब स्कूल में तुम देर से आयो तो थोली देर इंतिजार करो तुम तो आपत मचार पड़े हो तुम्हारी थाली में पहले चाबल दिये जाएंगे उसके बाद डाल मिल पहलेगी फिलाल तो मैं सब लोगों को दाल दे रही हूं चाबल तो पहले दे चुकी हूं सबको वैसे मोती जी एक बात बताओ इसकूल में ये खाना मिलता है इससे दिल खुस हो जाता है बहुत ही मज़े का खाना होता है बिल्कुल योगी जी बिल्कुल सही कह रहे हो तु मैं तो स्कूल रोज काना काने के लिए आता हूँ पढ़ाई में तो मेरा कोई कास मन नहीं लगता लेकिन खाना स्कूल का बहुत अच्छा लगता है और भाई लोगों वीडियो को लाइक रो चैनल को सब्सक्राब करो